टीवी का कंट्रुवर्सल शो बिक बॉस की चुर्चा जोरो पर है। ओक्टूबर महीनी में सीजन 14 की शुरुवात होनी है। ये शो हर साल कई कारवडों से टॉक आफ दे निशत बना रहता है। शो में होने वाले लड़ाई जुगड़े एक तरफ तो पीठ पीछे चुगली का खेल अलग। लेकिन इन सब की बीच शो में बोल्डनेस का तड़का भी होता है। बिक बॉस 13 सीजर में कई हसीनाओं ने छोटे परदे को बड़ा बनाने का काम किया। चोटा परदे का तापमान इन हसीनाओं के कारण गई बार इतना बढ़ गया कि मंतरवाले को इस शो के लिए नोकिस देना पड़ा। तो चली आज हम कुछ ऐसी ही हसीनाओं की खूपसूर्ती और बिंदास अदाओं की बात करेंगे जिन्होंने अपने बोल्डनेस का बिक बॉस के घर में तड़का लगाया। और अपने बोल्ड अदाओं से अच्छे अच्छों के पसी ने छुडा दिये। सबसे पहले बात करते हैं सनी लियोनी। हौट अंड सेक्सी सनी लियोनी बिक बॉस पांच में जब सनी की एंची हुई तो टीवी की दुनिया का इतिहास और लोगों की पॉर्ण के प्रती सूच पतली। सनी ने अपना जादू लगबग हर जगा ही चलाया है। सनी ने बिक बॉस में पोल डांस भी किया जो टीवी के इतिहास में दर्ज हो गया और कभी बदला नहीं जा सकता। अब बात करते हैं गिजल ठक्राल की। बिक बॉस नौ में गिजल ठक्राल ने एंट्रिली थी। और बिग बॉस में अपने ग्लैमरस वंदाज का तड़का लगाया था गिजल इतनी होट हैं कि उनकी अदाएं आप भी देखकर हैरान रह चाएंगे करिश्मा कोटक बिग बॉस सीजन 6 में नजर आई थी कोटक घर के अंदर जब कोटक गई तो इनका दिल कई साथ ही पूरुष कंडिस्टेंट पर आया था पेशर से मॉडल और एक्टर करिश्मा कोटक हसीन तो हैं ही इनकी अदाएं और भी कातिलाना है खुद देखिया इनकी कातिल अदाएं सोनाली राउत हीमेश रिसमिया के फिल्म एक्सपोज में वहीगी सफेद साड़ी पहन कर दिलों को धड़काने वाली सोनाली राउत ने बिग बॉस आर्ट में जम कर स्किन शोक किया स्विमिंग पूल में भी उनकी अदाओं ने पानी में भी आग लगाने का काम किया शरलिन चोप्रा शरलिन चोप्रा मॉडलिंग की दुनिया से फिल्मों में आई लेकिन वो इन सबसे ज़ादा अपनी बोल्डनेस के कारण चर्चाओं में रही और आज भी है बिग बॉश 3 में नजर आई शर्मीन को इस लिस्ट में शामिल नहीं किया जाए ऐसा तो हो ही नहीं सकता सना खाण सल्मान खान की फेवरिट कंटिस्टिंट में शुमार सना खाण ने बिग बॉश 3 में खूब नाम कमाया कभी बोलनेश तो कभी बेबाग बोली सना ने कोई कसर नहीं छोड़ी बाद में वो सल्मान खान के साथ फिल्म जय हों में भी नज़र आई थी एली अवराम बिग बोस साथ में नज़र आने वाली एली अवराम शो के इतिहास की सबसे खोबसूरत कंटेस्टेंट में से एक है उनकी क्यूटनेस और अदाओं ने हर किसी को दिवाना बनाया था गोहर खान गोहर खान जितनी खोबसूरत हैं उतनी ही बोल्ड और उससे कई ही ज़्यादा स्ट्रॉग बिग बोस साथ में गोहर ने ना सिर्फ पाटिसिपेट किया बलकि शोद जीत कर ही घर लोटे डियांडरा सोरेस मौडल और फैशन डिजाइनर डियांडरा सोरेस कई टीवी शोज होस्ट कर चुकी हैं बिग बोस एट में गोहतम गुलाटी के साथ उनकी नजदीकियों ने टीवी देखने वालों का मिज़ाद बदल दिया था गोहतम इस सीजन के विनर बने थे तो देखा आपने कि इन होट अदकाराओं ने कैसे अपने कातिल अदाओं से बिग बॉस में अपना जादू चलाया था और लोगों को अपना दिवाना बनाया था हाला कि अभी और भी एक्ट्रेस और मॉडल्स हैं जिनके बारे में हम आपको कभी और बताएंगे तब तक के लिए आप पंजाब के इस्ट्रे ग्रूप के साथ जुड़े रहें